कैसे हैं सभी? मुझे उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आज अपनी वीडियो में जो लेकर आया हूँ, मैं लेकर आया हूँ बीज गणितीय संक्रियाएँ, यानी कि algebraic operation. ये होता क्या है, इसको मैं फुल डिटेल से बताऊंगा आपको। इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, क्योंकि ये जो मैं नॉलेज बताने वाला हूँ ये आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। मैं इसके अंदर आपको बहुत छोटी छोटी बारीकी बातें बताऊंगा जो आपको हाई लेवल तक लेकर जाऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, इसमें सबसे पहले कुछ चीज़ें हमारी अप्लाई होती हैं। वो क्या चीज़ें अप्लाई होती हैं, देखिए ध्यान रखेंगे। एक इसके अंदर हमारा पहला होता है कि चर राशि होती है, इसे बोलते हैं हम चर राशि, ठीक है। यानी कि इंग्लिश में यदि बोलूँ तो हमारा होगा variable, ठीक है। हमारे पास क्या आएगा, ये वेरिएबल्स कहलाएगा। अब देखिए, मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर जो वेरिएबल्स ये चीज़ होते क्या है, ठीक है। ये हमारे पास जिनका मान, देखेंगे भाई, जिनका मान क्या होता है हमारा, बदलता बदलता रहता है, अर्थात जिनका मान बदलता रहता है उसे बोलते हैं हम चर राशि, यानी कि वेरिएबल्स बोलते हैं। अब जिसको हम दिखाते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं ले लेता हूँ, इसे मैं एक्स वाई जेड या बोलूँ A B C, everything X Y Z, कुछ भी मैं किसी भी variable को दिखा सकता हूँ, एक्स वाई जेड से ए बी सी से दिखा सकता हूँ। यानी जिसका मान बदलता रहे उसे हम चर राशि कहते हैं। अब मान किसका बदलेगा, जैसे यदि मैंने बोला कि x बराबर कितना हमारे पास टेन है, या x बराबर भी हमारे पास ट्वेल्व ले लिया, या a बराबर मैंने माना पचास है, या a बराबर मैंने, चलो a बराबर ले लिया मैंने यहाँ से ट्वेंटी ले लिया। तो इस तरीके से मैं मान कुछ भी रख सकता हूँ, यानी जिसका मान बदलेगा उसे हम बोलेंगे चर राशि, यानी कि variable. एक इसके अंदर हमारे पास होता है अचर राशि, ठीक है। एक हमारे पास में क्या होगा, अचर राशि, इसे बोल देते हैं हम constant. constant याद रखेंगे, जिनका मान, ठीक है, जिनका मान नहीं बदलता है, ठीक है, जिनका मान नहीं बदलता है, ठीक है, वो हमारा कहलाएगा, जिनका मान नहीं बदलता है वो हमारा constant कहलाएगा। अब मान किसका नहीं बदलता है भाई, जैसे मैंने माना कोई हमारे पास में फॉर एग्जांपल ले लेता हूँ कि मैंने बोला कि मेरे घर के अंदर दस पेड़ लगे हुए हैं, ठीक है, वो दस पेड़ ही तो लगे हुए हैं, वो लगे हुए होंगे। या मैंने बोला कि मेरे पास भी एक चेयर है, एक कुर्सी है, तो उस पर कितने आदमी बैठ सकते हैं, केवल एक ही बैठ सकता है, क्योंकि चेयर पर एक ही आदमी आता है। तो हमारे पास क्या होगा, वो constant हो गया, यानी कि वो केवल एक ही बैठ सकता है, जो उसकी कंडीशन है बैठने की, वो केवल एक ही आदमी की बैठने की कंडीशन है। तो यानी जिसका मान नहीं बदल सकता, जिसका मान वही रहेगा, उसे हम क्या बोलेंगे, constant बोलेंगे।
अब इसी में याद रखेंगे भाई चर राशि क्या है वो बता दिया, अचर राशि हमारे पास क्या है मैंने वो बता दिया है, ठीक। यदि इसमें एक बात और नोट करेंगे जो इम्पोर्टेंट बात है आपकी, जो याद रखेंगे भाई, यदि मैं बोलूँ भाई बोल देता हूँ कि x plus five, ठीक है, ये हमारे पास यदि बोलूँ तो ये जहाँ मैं लिख सकता हूँ जहाँ x बराबर क्या हमारे पास में चर राशि है, ठीक है, यानी x बराबर लिख दिया मैंने क्या हमारे पास में चर राशि है। तो यदि हमारे पास x बराबर चर राशि है तो बताइए, और जहाँ हमारे पास पाँच क्या है वो हमारे पास क्या है, एक constant है, ठीक है, हमारे पास क्या है constant है, या बोल सकता हूँ अचर राशि है, राशि है। तो अब ये बताइए हमारे पास जो x plus five है वो क्या होगा, ठीक है भाई मैंने नोट कर लिया, याद रखेंगे भाई x बराबर क्या है चर राशि है, और फाइव बराबर क्या हमारे पास में constant यानी अचर राशि है। तो अब बताइए कि x plus five हमारे पास जो x plus five है वो क्या है, चर राशि है या अचर राशि है। तो अब बताएंगे चर है या अचर है, ठीक है। आप नीचे कमेंट करेंगे और मुझे बताएंगे कि चर है या अचर है, ठीक है। इसके ऊपर फुल details में एक वीडियो बना चुका हूँ जिस पे मेरे बयालीस हज़ार से ऊपर व्यू हो चुके हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, लिंक भी आई बटन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये फुल details मैं बता चुका हूँ, याद रखेंगे भाई चर राशि हमारी इसके अंदर क्या होगा, जिनका मान बदलता रहता है वह हमारे पास क्या होंगी, चर राशि कहलाएंगी, जैसे x, y, ठीक है, z। और अचर राशि हमारी क्या कहलाएगी, जिनका मान नहीं बदलता है वो क्या कहलाएगा हमारे पास में, अचर राशि कहलाएगी। अब भाई नोट की बात देख लीजिए, x plus five हमारे पास क्या आएगा, यानी x plus five जहाँ x चर राशि है और पाँच हमारे पास क्या constant है, ये क्या कहलाएगा, चर राशि कहलाएगा या अचर राशि कहलाएगा। चलिए मैं बता देता हूँ, ये x plus five हमारे पास जो कहलाएगा ये हमारे पास में x plus five भाई चर राशि कहलाएगा। अब बहुत से बच्चे कहेंगे भाई चर राशि कैसे कहलाएगा, बता देता हूँ। जिनका मान बदलता रहता है, मैंने बताया था जिनका मान बदलता रहता है वो हमारा क्या कहलाता है, चर राशि कहलाता है। भाई थोड़ी देर के लिए यदि मैं बोलूँ x बराबर मैंने क्या ले लिया यहाँ पर टेन ले लिया, क्या ले लिया मैंने x बराबर टेन रखने पर, ठीक है, टेन रख दीजिए, तो यहाँ कितना हो जाएगा हमारे पास में x के लिए मेरा मान क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैंने ले लिया टेन, यानी कि टेन प्लस फाइव बराबर कितना हमारे पास में पंद्रह हो गया। भाई कितना आ गया, पंद्रह आ गया। यदि मैं आपका x बराबर क्या रख दूँ, फाइव रख दूँ, तो रख के देख लीजिए यहाँ पर भाई आपको फाइव रख देता हूँ तो कितना हमारे पास होगा कि फाइव प्लस फाइव बराबर कितना टेन। तो क्या हुआ, जब मैंने रखा यहाँ पर टेन तो फिफ्टीन पंद्रह आया, यदि मैंने x बराबर रखा पाँच तो कितना हमारे पास में दस आया। यानी कि जब भी मैं x का मान डिफरेंट यानी अलग रखूँगा हर बार इसकी वैल्यू चेंज होगी, और जिसकी वैल्यू चेंज होती रहेगी वो हमारा क्या कहलाएगा, ठीक है, चर राशि कहलाएगा, सीधी सी बात है। अब देखिए मैं आपके लिए देता हूँ x plus, यानी अगर यहाँ पर x की घात पाँच। अब ये बताएंगे आप कि जो x की घात पाँच है वो चर राशि है, चर राशि है, नीचे कमेंट करके बताएंगे वो constant है या variable है। ठीक, अब देखिए इसी में हमारे जो रूल्स स्टार्टिंग होते हैं, जो बीज गणितीय संक्रियाएँ होती हैं, algebraic operation होते हैं, उसमें फर्स्ट रूल लेके चलता हूँ। पहले मैंने आपको बता दिया कि इसके अंदर हमारा जो सबसे ज़्यादा यूज़ होगा वो चर अचर राशि का यूज़ होगा, ठीक है, variable और constant का यूज़ होगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके फर्स्ट रूल पर, जो हमारे स्टार्टिंग क्या होगा इसमें। तो देखिए हमारा जो फर्स्ट रूल है, इसका फर्स्ट रूल हमारा क्या कहलाएगा, याद रखेंगे ध्यान से। हमारा फर्स्ट रूल देखेंगे भाई, फर्स्ट में क्या होगा। देखिए हम बोलेंगे भाई जो समान चल वाली हमारे पास बोलेंगे जो समान चर राशि है, ठीक है, जो समान चर राशि है वह क्या हो सकता है, आपस में, आपस में जोड़ी, जोड़ी मतलब हमारे पास में उसे हम ऐड कर सकते हैं या घटाई, घटाई मतलब अंतर बोले तो सब्ट्रैक्शन बोलते हैं इसे, यानी इसे क्या कह सकते हैं, जोड़ी मतलब ऐड करना, घटाई मतलब सब्ट्रैक्ट करना, यानी कि समान चर राशि को, ठीक है, आपस में जोड़ या घटा सकते हैं, ठीक है, घटा सकते हैं, लेकिन, लेकिन असमान को नहीं, ठीक है। यानी कि हम क्या कह सकते हैं, जो फर्स्ट रूल है इसके अंदर हमारे पास क्या है, जो हमारे पास कैसी जो चर राशि हैं जो समान होंगी उनको हम जोड़ भी सकते हैं और उनको हम घटा भी सकते हैं, यानी अंतर भी कर सकते हैं उसका, यानी सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। लेकिन जो असमान है, जो एक जैसी नहीं है, उनका हम नहीं जोड़ सकते हैं, नहीं हम उनको घटा सकते हैं। कैसे, फॉर एग्जांपल दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए मैंने कोई एग्जांपल ले लिया, चलिए एग्जांपल मैंने फर्स्ट ले लिया। यदि मैंने लिख दिया यहाँ पर कि five A plus six A, तो भाई five A plus six A, तो ये फाइव ए है, ये सिक्स है, दोनों देखने में एक जैसे हैं, सेम यानी समान है, तो आपस में क्या हो सकते हैं, समान जब चर हैं तो जुड़ सकते हैं, यानी कि छः और यहाँ पाँच दोनों हमारे पास अगर मैं ऐड कर दूँ तो पाँच छः बराबर होगा हमारे पास में ग्यारह ए। या मैं ऐसी दूसरा एग्जांपल ले लेता हूँ इसी का कि मैंने ले लिया यहाँ पर कि टेन एक्स, ठीक है, प्लस हंड्रेड एक्स, भाई दोनों एक्स में ही है, समान है, टेन एक्स और हंड्रेड एक्स, तो इक्वल टू हमारे पास कितना एक सौ दस एक्स आ जाएगा, यानी समान है हमारे पास, क्या जुड़ सकते हैं, यानी जिनको देखने पर समान चर हैं, चर मतलब variable समान है, वो हमारे क्या हो सकते हैं, ऐड हो सकते हैं, यानी जुड़ सकते हैं। यदि हमारे पास क्या होगा, हम उसको घटा भी सकते हैं। कैसे घटा सकते हैं, भाई मैंने ले लिया यहाँ पर ten A minus five A, तो भाई टेन में से जाएंगे फाइव तो फाइव ए बचेगा, या अगला ले सकता हूँ मैं ऐसी, भाई मैंने यहाँ पर ले लिया कि पचास वाई, ठीक है भाई जो Variable है हमारे पास में, मैंने आपको बताया था मैं चाहे उसे एक्स में लिखूँ, वाई में लिखूँ, जेड में लिखूँ, मैं किसी में भी लिख सकता हूँ। तो पचास वाई माइनस मैंने ले लिया यहाँ पर टेन वाई, तो भाई पचास में से जाएंगे दस, तो कितने बचे हमारे पास में, चालीस वाई बचे। तो क्या हुआ हमारे पास में, जिसके समान चर हैं वो हम क्या कर सकते हैं, आपस में उनको जोड़ भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, लेकिन असमान को नहीं। अब असमान कैसे है भाई, ये तो हमारे पास में कैसे थे, समान थे, कैसे थे, समान थे। अब चलिए मैं असमान ले लेता हूँ, क्या लेता हूँ मैं, असमान लेता हूँ। जब असमान है उसे ध्यान से देखेंगे भाई, मैंने लिखा है यहाँ पर फाइव एक्स और प्लस मैंने लिख दिया टेन वाई, तो बराबर क्या आएगा भाई, देखिए यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर वाई है, क्या एक्स वाई आपस में जोड़ जाएंगे? नहीं जोड़ेंगे, क्योंकि अगर मैं छोटा सा फॉर एग्जांपल दूं आपका कि भाई आपका एक छोटा सा परिवार है, उसके अंदर चार लोग रहते हैं, जिसमें आपके दो सिस्टर और दो भाई हैं, बाकी दो मम्मी पापा हैं। तो वो जो दो भाई, जो दो बहनें हैं, जो मैंने चार लोग लिए हैं, तो क्या कहेंगे इसमें हम, हम कह सकते हैं कि ये इस परिवार के क्या हैं, सदस्य हैं, यानी इसी परिवार के सदस्य हैं ना, यानी कि हम कह सकते हैं कि भाई चाहे वो ए ए है, ठीक है, एक्स एक्स है, लड़के लड़के हैं, यानी बॉय बॉय हैं या गर्ल गर्ल्स हैं, तो कह सकते हैं कि आपस में क्या है, एक जैसे, यानी एक ही परिवार के हैं, एक ही लोग सदस्य हैं, यानी हम उनको आपस में ऐड कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके घर पर और आपके जस्ट बराबर में कोई है तो वो दोनों क्या डिफरेंस हो गए, यानी कि परिवार है वो चेंज हो गया है, यानी कि वो आपका परिवार अलग है, उस पर दूसरा परिवार अलग है। तो हम कह सकते हैं कि भाई कि ये परिवार आपस में क्या एक है? नहीं, हम कहेंगे भाई आपस में एक नहीं है, क्योंकि वो दूसरे परिवार का है, वो किसी भी कंडीशन में हो सकता है, भाई वो हमारे क्या है, हमारे परिवार से जुड़ा हुआ नहीं है, मतलब अलग परिवार हो गया। जैसे कि भाई हमारा परिवार एक्स है और दूसरा परिवार हमारे पास वाई है, जब आपस में एक सा नहीं है तो जोड़ नहीं सकता, तो इसलिए हमारे पास क्या होगा, five x plus ten y ऐसे ही आ जाएगा। या हम बोले, मैंने क्या बताया था, लेकिन ऐसा मान नहीं, नहीं, ना ही वो जोड़ सकते हैं ना ही वो हमारे घट सकते हैं। जैसे मैंने ले लिया ten y minus ten a, अब वो जोड़ सकते हैं घट सकता है नहीं, बराबर जैसा था हमारे पास ऐसा ही आ जाएगा। यानी कि हमें याद रखेंगे भाई क्या है हमारे पास में कि जो समान चर है वो आपस में जोड़ सकते हैं और घटाए भी जा सकते हैं, लेकिन असमान को जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता है। ठीक है, अब चलते हैं इसके हम दूसरे रूल को देखते हैं।
तो देखिए भाई, इसमें हमारा जो सेकंड रूल बनेगा, ध्यान से देखेंगे, हमारे पास जो रूल्स होगा वो सेकंड हम क्या मानेंगे भाई। अभी हमने बताया था आपको कि जो हमारे समान चर, ठीक है, जोड़े घटाए जा सकते हैं लेकिन असमान को नहीं। इसी तरीके से यदि हमारे पास में क्या है, कोई असमान घात है, ठीक है, असमान घात, घात मतलब जो एक जैसी नहीं है, सेम नहीं है, और मतलब घात मतलब पावर, जो हमारे पास पावर है, समान घात पावर, ठीक है, नहीं असमान घात यानी जो हमारी पावर है वो तो है ही है, लेकिन समान चर है, क्या हमारे पास में समान चर है, तो भाई उनको हम क्या करेंगे, नहीं जोड़ सकते, नहीं जोड़ सकते और नहीं घटा सकते, ठीक है। मैंने क्या बताया आपको भाई, क्या करेंगे हम, जो हमारे पास असमान घात पावर है, ठीक है, समान चर है, यानी असमान तो घात है लेकिन समान चर है। समान चर क्या, यानी कि हमारे पास में देखने में एक जैसे हैं। अभी मैं बताया था समान चर जोड़ घटाए जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है कि असमान घात है, जो रूल्स है असमान घात हैं और समान चर हैं, तो उसे नहीं जोड़ सकते हैं और ना ही हम घटा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं, मैं यह एग्जाम्पल ले लेता हूँ। मैंने एग्जाम्पल फर्स्ट लिया कि मैंने लिख दिया यहाँ पर भाई x की फाइव प्लस एक्स स्क्वायर। ध्यान से देखेंगे अब, देखिए इससे पहले रूल में क्या था, हमारे समान चर थे five x ten x equal जोड़ा इलेवन एक्स हो गया, या फिफ्टीन एक्स हो गया, किसी का हमारे पास एक सौ दस एक्स हो गया, यानी हमने क्या जोड़ा टेन एक्स जोड़ा प्लस फाइव एक्स तो फिफ्टीन एक्स हो गया। तो यहाँ देखेंगे समान तो हमारे पास क्या है, क्या है, चर है, एक्स है, यहाँ भी एक्स है, लेकिन पावर क्या हमारे पास इसकी अलग अलग है। तो अभी मैंने बताया आपको जो असमान घात है, यानी समान हमारी घात नहीं, घात असमान घात यानी इसकी फाइव है और इसके हमारे पास क्या है टू है, यानी असमान तो हमारी घात है और समान हमारे पास क्या है चर है, यानी कि हमारे पास यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक्स है, तो इसको हम नहीं जोड़ सकते हैं और नहीं घटा सकते हैं। जैसा था उसे ऐसे ही लिख देंगे, यानी एक्स की फाइव और प्लस एक्स स्क्वायर ऐसा ही उतर जाएगा, ना ही हम इसको जोड़ सकते हैं ना ही इसको हम घटा सकते हैं। अब उसी तरीके से और देख लेते हैं भाई। देखिए मैंने क्या ले लिया यहाँ पर, मैंने ले लिया टेन एक्स की फाइव, ऐसे समझ लीजिए टेन एक्स की फाइव और माइनस, चलिए प्लस में ले लीजिए पहले, तो यानी टेन एक्स की फाइव प्लस अब मैंने ले लिया यहाँ पर इलेवन एक्स की टू, या हाँ चेंज कर लो कुछ भी, चलो मैंने ले लिया यहाँ पर सिक्स ले लिया। तो क्या देखते हैं भाई, हमारे पास में चर तो समान है, ठीक है, चर हमारे पास क्या है समान है, पर घात हमारी कैसी है, अब जो पावर है वो असमान है, तब भी हमारे पास वो ऐसा ही आएगा, इसको हम नहीं जोड़ सकते हैं ना ही हम घटा सकते हैं, ठीक है। अब चाहे कोई भी अंतर वाला ले लीजिए भाई, मैंने यहाँ पर ले लिया एक्स की टेन और माइनस, ठीक है, एक्स की इलेवन, तो जो यही है हमारे पास में ऐसे ही आएगी, नहीं जोड़ सकते ना ही हम इसको घटा सकते हैं। ठीक, अब देखिए इसी में एक रूल और बनता है, याद रखेंगे आप। रूल देखिए थर्ड ले लेते हैं हम, जो तीसरा रूल्स है, ठीक है, रूल थ्री ले लेते हैं हम। रूल थ्री में क्या देखते हैं, ध्यान रखेंगे, अंदर जो असमान प्रकार की राशियां हैं, असमान, असमान प्रकार की, प्रकार की राशियां, राशियां मतलब समझ गए आप, जो हमारा कोई भी, ठीक है, जो दिए हुई संख्या होंगी एक्स वाई जेड में लिखी हुई होंगी, जो यानी असमान प्रकार की राशियाँ, हमारे पास एक्स वाई जेड कुछ भी है जो variable है, असमान प्रकार की जो हमारे पास राशियाँ हैं भाई, उनको ना तो, ठीक है, ना तो हम, ठीक है, गुणा कर सकते हैं, गुणा कर सकते हैं और ना ही भाग। मैं कहने क्या चाह रहा हूँ, रूल थर्ड में देखेंगे, जो असमान प्रकार की राशियां हैं ना तो हम उनको गुणा कर सकते हैं और ना ही हम उनको भाग कर सकते हैं। अब कैसे गुणा भाग की बात कर रहे हैं भाई, देखिए ध्यान से भाई, मैंने लिखा ए और बी, ठीक है, क्या लिख दिया मैंने यहाँ पर ए और बी। तो भाई यहाँ ध्यान से देखेंगे हमारे पास में कि अगर यहाँ गुणा का चिन्ह भी मैं लगा दूँ तो क्या ए क्रॉस बी ही तो आएगा, यानी कि हम आपस में ना तो हम गुणा कर सकते हैं, जो संख्या हमारे पास है वो संख्या ऐसे ही ऐसी रहेगी, ना ही हम इसको भाग कर सकते हैं। मैंने ले लिया यहाँ पर भी ए बी और सी, या मल्टीप्लाई लगा दूँ तो बराबर कितना, ए बी और सी ऐसे ही आएगा। या डिवाइड में यदि बात करूँ तो मैंने ले लिया यहाँ पर ए अपॉन बी, तो भाई ए अपॉन बी ही आएगा। यानी कि असमान प्रकार की जो राशियाँ हैं ना तो उनको हम गुणा कर सकते हैं और ना ही भाग कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर राशियाँ लिख दिया, यदि मैं यहाँ लिख सकता था कि असमान प्रकार के चर, मैं इसको चर भी लिख सकता था, लेकिन आपके सामने यदि चर के जगह राशियाँ आ जाएं तो आप कन्फ्यूज़न ना हो, क्योंकि एक चीज़ को कई तरीके से घुमा के वो पूछ भी लेता है या हमारे सामने आ जाती है, तो कन्फ्यूज़न ना हो कि चार हमारे पास में चर क्या है और राशियाँ क्या है। यानी असमान प्रकार की जो हमारे पास राशियाँ हैं ना तो हम गुणा कर सकते हैं और ना ही भाग कर सकते हैं। ये रूल थर्ड के अंदर आएगा। अब रूल जो हमारे पास थर्ड है ये भी हमारे पास में कई प्रकार से बटा हुआ है। अब ये कई प्रकार से बटा हुआ उसको भी हम ध्यान से देखेंगे। थर्ड बताया था अभी आपको कि रूल थर्ड में मैंने आपको क्या बताया था कि भाई जो असमान के हमारे पास में, ठीक है, ठीक है, मैंने अभी आपको बताया था जो असमान होते हैं उनके गुणा और भाग भी नहीं हो सकते हैं, लेकिन इसके हमारे क्या है, निम्न प्रकार हो जाते हैं। अब निम्न प्रकार देखेंगे वो किस तरीके से होते हैं, ठीक है। रूल थर्ड में भाई मैंने माना फर्स्ट भाग, भाई हम मानते हैं यदि हमारे पास, देखेंगे यदि, फर्स्ट में बता दूँ, यदि क्या हमारी ठीक है, जो बेस हैं, जो आधार हैं, जो हमारे आधार हैं, यानी जो बेस, यदि हमारे आधार यानी बेस जो है हमारे पास में किसी भी Variable की यानी चर राशि की या बोल सकते हैं राशि की, वो क्या है, समान है, ठीक है, समान है और हमारे पास क्या है, वो गुणा में आ जाती है और गुणा में है, तो वह क्या होगा, आपस में, आपस में जुड़ जाएंगी, ठीक है, जुड़ जाएंगी। मतलब अर्थात फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, हमारे पास इसका रूल्स भी देख लेते हैं। भाई हमारे पास बनाना एक की घात m है और एक की पावर n है, यानी कि मैंने लिखा यदि हमारे आधार बेस क्या है हमारे पास समान है, कैसे, जो हमारे पास नीचे संख्या दी हुई है वो हमारे पास क्या है, ये आधार ये बेस बोलते हैं, नहीं यहाँ भी ए है और हमारे पास यहाँ भी ए है, दोनों क्या हमारे पास में समान है और क्या है गुणा में है, यानी बीच में हमारे पास क्या है ये गुणा का चिन्ह है। यदि गुणा में है यानी हमारे पास क्या आधार बेस समान है और गुणा में है, तो वो क्या होगा, जो उसकी घातें हैं यानी आपस में, तो वह लिख देंगे घात जो हमारे पास में भी जो वह घात आपस में जो होंगी जुड़ जाएंगी। घात कैसे, यानी पावर जो हमारे पास ये लिख जाएगी ए की पावर एम प्लस एन, इसको हम इस तरीके से लिख देंगे। यानी हमारे पास क्या होगा, ये हमारा रूल फॉर्मूला होगा, याद रखेंगे, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हमारे पास हर एग्जाम के अंदर कि यदि हमारे पास बेस एक से हो, गुणा में हो और हमारे पास पावर अलग अलग हो और गुणा में हो, यानी बेस एक से होने चाहिए, तो वो क्या होंगे, इसके खाते हमारे आपस में जुड़ जाएंगी। चलिए फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ कि मैंने लिख दिया पाँच की पावर दस मल्टीप्लाई, ठीक है, पाँच की पावर इलेवन। तो भाई इस रूल के अकॉर्डिंग बेस एक सा है, क्या हमारे पास में जो बेस है एक सा है, तो फाइव की पावर कितना, टेन प्लस इलेवन, कह सकता हूँ कि फाइव की पावर हमारे पास कितनी होगी, ट्वेंटी वन हो गई। अब चाहे मैं फॉर एग्जांपल कितने भी ले लूँ, भाई सेकंड में यदि ले लेता हूँ, भाई मैंने ले लिया यहाँ पर टेन की पावर हंड्रेड, ठीक है, मल्टीप्लाई टेन की पावर, ठीक है, मैंने ले लिया वन वन वन, ठीक है, क्या ले लिया मैंने, वन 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 ले लिया, यानी एक सौ ग्यारह ले लिया। अब क्या होगी भाई, बेस जब ऐसे हैं तो घातें हमारे आपस में क्या होंगी, जुड़ जाएंगी जब गुणा में होंगी। तो हम लिख सकते हैं टेन की पावर क्या, सौ प्लस एक सौ ग्यारह, तो कह सकते हैं हम दस, यहाँ पर जो पावर है वो हो जाएगी दो सौ ग्यारह। तो ये हमारे पास इस तरीके से इसका आंसर निकल कर आएगा। ठीक, अब देखेंगे ध्यान से हम इसी में कि यदि हमारे पास सेकंड रूल क्या बन सकता है, यदि हमारी, ठीक है, यदि हमारे जो आधार हैं, ठीक है, आधार क्या है, बेस तो हमारे पास क्या है, समान है, क्या है, समान है, और वो क्या में है, वो भाग में है, क्या है हमारे पास, भाग में है, तो वह ये कह सकते हैं जिसकी जो घात है वो आपस में, ठीक है, आपस में घट जाएगी, घट जाएगी, यानी कि उसका अंतर हो जाएगा, यानी यहाँ पर जुड़ गई थी और यहाँ पर क्या होगी, घट जाएगी, यानी कि उसका क्या है, बेस एक जैसा है, ठीक है, आधार एक जैसा है, लेकिन कायम है वो भाग में है, डिवाइड में है, तो आपस में क्या होंगी, घट जाएंगी। जैसे कि मैंने ले लिया एग्जाम्पल फॉर, ठीक है, इसके पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, यानी ए की पावर एम डिवाइड में ए की पावर एन ऐसे हमारे पास दी हुई है, तो हम लिख सकते हैं कि ए की पावर एम माइनस एन, यानी कि ये इस तरीके से लिखकर हमारे सामने आएगी तो ये होगी, या हमारे पास ऐसे ना लिखकर या ऐसे लिख कर आए कि ए की एम डिवाइड ए की एन, बात दोनों की एक ही है, तो हमारे पास क्या होगा, ए की पावर एम माइनस एन, चाहे वो ऐसे लिखी आए या जो मैंने पहले लिखी है ऐसे लिखी आए, वो दोनों ही कंडीशन में एक ही रूल होगा। यानी कि अगर हमारी क्या है, बेस उनका एक जैसा है तो आपस में घातें कैसी होंगी, घट जाएंगी, कब, जब यदि वो भाग में होंगी। अब मैं कोई एग्जाम्पल ले लेता हूँ आपके सामने। भाई मैंने माना यहाँ पर कि टेन की पावर टेन, चलिए इसे ले लेते हैं, अभी ऊपर ले लेते हैं टेन की पावर टेन अपॉन, ठीक है, टेन की पावर चलो फाइव ले लेता हूँ, फाइव, तो यहाँ पर क्या हुआ, टेन की पावर में से टेन में से क्या होंगे हमारे पास, यदि डिवाइड में है तो क्या वापस घातें आपस में घट जाएंगी, तो टेन की पावर टेन माइनस फाइव, तो हमारे पास टेन की पावर कितनी आ गई, हमारे पास में फाइव आ गई, ठीक है। ये चलिए मैंने फर्स्ट ले लिया, चलिए मैं अब पहले वाले ले लेता हूँ जो मैंने इसमें लिया था सेकंड में, कि भाई फाइव की पावर ले ली मैंने यहाँ पर टेन, ठीक है, मल्टीप्लाई, और फाइव की पावर ले ली मैंने इलेवन, तो यहाँ पर मैंने इसको मल्टीप्लाई ख़त्म करके क्या ले लिया, मैंने ले लिया इसको डिवाइड में। तो डिवाइड में क्या मैंने क्या बताया था भाई, बेस हमारे पास क्या होंगे, एक से होंगे, और डिवाइड में है तो घातें घट जाएंगी। तो भाई यहाँ पर देखिए दस में से जाएंगे माइनस ग्यारह, तो यहाँ पर क्या है माइनस ग्यारह ज़्यादा है। तो मैंने बताया था अपने बेसिक पहले पार्टों में भी, या नहीं देखें तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जाके इन पार्टों को सब की देख सकते हैं। मैंने क्या बताया था, यदि जिस संख्या की पावर जुड़ने में ज़्यादा हो, चाहे वो माइनस की हो चाहे वो प्लस की हो, तो उसकी ही हमारे पास वही संख्या आएगी। यानी हमारे पास दस में से जाएंगे तो ग्यारह, तो माइनस कितनी बची, वन बचेगी। यानी जो हमारे पास संख्या सबसे ज़्यादा होगी, चाहे वो माइनस में हो या प्लस में हो, तो वो हमारे पास जितनी बचेगी वो उसी चिन्ह की आएगी, चाहे वो माइनस में आए चाहे वो प्लस में आए।
तो इस तरीके से हम इनको कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं अब इसी रूल पर, इन्हीं रूल पर, यानी हमारे पास दो रूल हो गए। यदि हमारे पास बेस एक जैसे हैं और गुणा में है तो घातें जुड़ जाएंगी, यदि हमारे पास में बेस एक जैसे और डिवाइड में नहीं भाग में है तो घातें हमारे आपस में घट जाएंगी। देखिए मैं अभी आपके सामने दो सवाल लेता हूँ जो बहुत ज़्यादा रिपीट हो जाते हैं, उन्हें करके देखते हैं कि वो सवाल किस तरीके से आप करेंगे, ठीक है। चलिए इसमें मैंने मान लिया अपने पास से दो प्रकार में ले लेता हूँ कुछ सवाल। मैंने ले लिया इस तरीके से, भाई टेन की पावर हमारे पास में टेन की पावर टेन और ले लिया टेन की पावर माइनस के दो। चलिए मैं फर्स्ट इसको मान लेता हूँ और सेकंड मैं इसी में मान लेता हूँ यहाँ पर भाई टेन की पावर टेन ये ले लेता हूँ और डिवाइड में टेन की पावर माइनस टू। अब दोनों पर कंपेयरिंग करेंगे, भाई अगर हमारे पास बे बेस जो है एक जैसे हैं और मल्टीप्लाई में तब आंसर क्या आएगा, और यदि बेस एक जैसे है और डिवाइड में तो तब आंसर क्या आएगा। तो मैंने अभी आपको बताया था भाई कि जब हमारे पास बेस एक जैसे होते हैं तो घातें हमारे आपस में क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। तो मैंने क्या बताया था भाई टेन ऐसे ही रहेगा और मल्टीप्लाई में है तो टेन प्लस कितना माइनस टू आ जाएगा हमारे पास जो जुड़ा हुआ है, हमारे पास क्या माइनस का टू आ जाएगा। तो अब हम लिख सकते हैं इसको सीधा सीधा कि टेन टेन की पावर माइनस टू, भाई यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे कि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। यदि आपको ये चीज़ें भी समझ में नहीं आ रही हैं तो मैंने सारे बेसिक पार्ट शुरू से लेके चल रहा हूँ, ये पार्ट टू में मेरे पास मिल जाएगा, लेक्चर टू के अंदर ही आपको सभी रूल्स मिल जाएंगे, जाके देख सकते हैं आप। तो भाई टेन में से जाएंगे हमारे पास में टू कितने बचे, टेन की पावर आठ हमारे पास बचा, तो हमारे पास आंसर कितना आया, टेन की पावर आठ आ गया। ये कब है, जब हमारे पास में मल्टीप्लाई में था। अब डिवाइड में करके देखते हैं, भाई देखिए यहाँ पर मैंने क्या बताया था, जब डिवाइड में है बेसिक जैसे है और हमारे पास भाग में है तो घातें हमारे पास क्या होंगी, घट जाएंगी। तो टेन माइनस, तो कितनी हमारे पास ये माइनस का टू पहले से ही है, तो टेन भाई टेन की पावर टेन प्लस, और यहाँ क्या ये भी हमारे पास क्या है ये माइनस और ये भी हमारे पास क्या है माइनस है, भाई टेन माइनस माइनस हमारे पास प्लस हो जाएगा तो टू होगा, तो टेन की पावर कितनी हमारे पास में ट्वेल्व आ गई, तो इसका आंसर हमारे पास ये आया, ठीक है। ऐसे हमारे पास बहुत सारे सवाल आ सकते हैं जिनको हम कर करके देख सकते हैं। अब देखिए यदि मैं आपको समझ लो एक सवाल और ले लेता हूँ, मैंने ले लिया टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है, और डिवाइड टेन की पावर माइनस टेन। ध्यान से देखेंगे क्या ले लिया, टेन की पावर कितनी माइनस टेन और फिर टेन की पावर माइनस टेन ले ली मैंने। अब क्या करेंगे भाई, ये भी हमारे पास सेम वही है कि टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है, अब भाग में है तो माइनस और ये पहले ही माइनस माइनस के टेन, तो हम कह सकते हैं टेन की पावर माइनस टेन और इस वाले माइनस से प्लस की हमारे पास टेन हो जाएगी। तो क्या हुआ भाई, टेन प्लस की और टेन ही माइनस की, तो टेन की पावर कितनी है हमारे पास ज़ीरो बन गई। अब टेन की पावर ज़ीरो है तो हमारे पास क्या आएगा भाई, किसी की घात यदि हमारे पास ज़ीरो हो तो उसका मान कितना होता है, एक होता है। याद रखेंगे कितना होता है, एक होता है। अब ये सभी मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है कि जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स maths में क्या होते हैं, आप उसको भी देख सकते हैं, या लिंक आई बटन पे आपको मिल सकता है, ठीक है, वहाँ देख लेंगे।
मिल जाएगा आपको। तो अब देखेंगे आपको यहाँ पर रूल थर्ड में ही हो गया। अब देखिए एक रूल और ले लेते हैं, इसमें हमारा रूल फॉल्स, यानी जो हमारे पास रूल फोर मान लेते हैं। चलिए अब देखते हैं इसका हम रूल फोर। तो रूल फोर में क्या देखेंगे भाई, मैंने माना हमारे पास क्या है, कोष्टक तो है, ठीक है, कोष्टक खोलने पर, कोष्टक खोलने पर जो पावर है, जो घात है, घात को घात से क्या करते हैं, गुणा हो जाती है, गुणा हो जाती है। अब कैसे हो जाती है इसको देख लीजिए, यदि कन्फ्यूज़न ना हो। कभी-कभी ऐसा हो जाता है, भाई हमारे पास आ गया कि ए की पावर m है और इसी के ऊपर पावर दे दी ऐसे हमारे पास n। हमने अभी क्या पढ़ गया रूल, तो ए की पावर m multiply ए की पावर n, तो क्या हुआ, दोनों बेसिक से तो घातें हमारे आपस में जुड़ गई। पर यहाँ पर अब क्या है, ए और ब्रैकेट में ऊपर देखिए यहाँ पर ऊपर मल्टीप्लाई में है, इनटू में है, तो जब हमारे पास ऐसा सवाल आ जाएगा कोष्टक के अंदर यदि है तो वो आपस में क्या आएंगे हमारे पास में घातें मल्टीप्लाई में आ जाएंगी। कायम आ जाएंगी, मल्टीप्लाई में आ जाएंगी इस तरीके से। चलिए मैं एक पहला सवाल ले लेता हूँ आपको समझाने के लिए। मैंने ले लिया ए की पावर, ठीक है, फाइव, और उसके ऊपर मैंने ले लिया पावर टू। तो क्या मैंने बताया था, घातें हमारी ये होंगी जो आपस में होंगी। अब देखिए यहाँ बेस अलग अलग नहीं है, बेस एक ही है, ऊपर मल्टीप्लाई में है, तो हमारे पास कितनी हो जाएंगी, ए की पावर फाइव मल्टीप्लाई टू, तो कितना हमारे पास में ए की पावर टेन आ गया। चलिए सेकंड सवाल मैं इसी में ले लेता हूँ। यदि हमारे पास ऐसे लिख कर आ जाए माइनस फाइव, ठीक है, चलिए ऊपर लेता हूँ माइनस टू, फिर इसको ऊपर भी ले लीजिए। चलिए माइनस टू मैंने यहाँ ले लिया। अब कैसे करेंगे भाई, अब कैसे करेंगे, देखिए सेम वही प्रकार रहेगा। देखिए कैसे, माइनस हमारे पास फाइव है, ऐसे का ऐसे ही रहेगा। दी माइनस टू घातें आपस में मल्टीप्लाई होकर माइनस किया जाएगी। भाई minus two multiply minus two, तो माइनस टू की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू में, तो हमारे पास हो जाएगी माइनस माइनस प्लस और दो दूनी चार, यानी कि यहाँ पर कितना, यहाँ पर फाइव की पावर हो जाएगी हमारे पास चार। अब देखिए सबको बता रखा है, यदि हमारे पास पावर किसी की सम संख्या है तो वो हमारी जो प्लस की संख्या है, जो माइनस की संख्या है वो प्लस में हो जाएगी, ठीक है, यानी हमारे पास प्लस की हो या माइनस की हो, और यदि सम संख्या पावर में आती है, चाहे वो टू है, फोर है, सिक्स है, तो अंदर हमारे चाहे प्लस की हो माइनस की हो, बाहर निकले प्लस की ही आती है। और एक ही पाँच की पावर चार का मतलब है कि पाँच की चार बार मल्टीप्लाई, अर्थात माइनस की पाँच मल्टीप्लाई माइनस पाँच माइनस पाँच और मल्टीप्लाई माइनस पाँच, ऐसे यदि मैं लिख दूँ तो पाँच पंजे पच्चीस, पंजे एक सौ पच्चीस, पंजे छः सौ पच्चीस, हमारे पास कितना आ गया, प्लस का छः सौ पच्चीस आ गया, ठीक है। ये सभी रूल मैंने आपको बता रखे हैं, बेसिक में देख सकते हैं। अब देखिए चलिए इसी तरीके से यदि इसमें कोई और रूल, चलिए एक और जोड़ लेता हूँ रूल्स, इसमें ये भी हमारे पास फॉलो हो सकता है, ठीक है। यदि ऐसे न लिखकर ऐसा आ जाए कि ए की पावर, ठीक है, हमारा ए अपॉन बी की पावर एम लिख कर आ जाए ऐसे, ए अपॉन बी की पावर एम लिख कर आ जाए तो हमारे पास क्या आएगा भाई, इसकी अलग अलग हो जाएगी, यानी ए की एम और बी की एम, यानी कि पावर तो वही रहेगी लेकिन हमारे पास में ऊपर नीचे अलग अलग हो जाएगी। जैसे मैंने ले लिया कि भाई हमें फाइव है और यहाँ पर हमारे पास में सिक्स है और इसकी पावर क्या लिख दी मैंने, यहाँ पर लिख दी टेन। तो इसका मतलब ये होगा कि फाइव की टेन और सिक्स की टेन, यानी कि फाइव की टेन बार मल्टीप्लाई और सिक्स की टेन बार मल्टीप्लाई। तो इस तरीके से बीज गणित संख्या यानी algebraic operation में ये रूल्स आते थे जो मैंने आपको बता दिया है। इसको ध्यान से रिपीट कर लेंगे जो एग्जाम के अंदर आते ही आते हैं, ठीक है। और आपने यदि इसको देख लिया एक दो बार तो मैं कहता हूँ कि एग्जाम के अंदर कैसा भी सवाल आ जाए आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। और यदि कोई अगर आपको मन में कोई बात आ रही है तो नीचे कमेंट कर दें, मुझे बता दें और लाइक शेयर करें। Thank you.